सभी anganbadi बहनों को मेरा नमस्कार। poshan tracker ऐप में एक प्रॉब्लम चल रही थी काफ़ी दिनों से कि अगर मान लीजिए किसी बच्चे या किसी लाभार्थी को हम लोग poshan tracker ऐप से डिलीट करते हैं तो वो बच्चे या लाभार्थी डिलीट तो हो जाते हैं, लेकिन फिर से वापस आ जा रहे थे। ऐसी प्रॉब्लम कई दिनों से और कई महीनों से चल रही थी। तो अब आप सभी को इस poshan tracker ऐप में ऐसी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब आप लोग किसी भी बच्चे या किसी भी लाभार्थी को एक बार में आसानी से डिलीट कर सकते हैं। चलिए इसी के बारे में हम आपको इस वीडियो में समझाएंगे कि कैसे आप लोग एक बार में किसी भी लाभार्थी या किसी बच्चे को डिलीट कर सकते हैं। और देखिए, इसी के संबंध में एक anganbadi बहन जो है वो कमेंट की थी कि मान लीजिए कि एक बच्चा जो है हमारे इस anganbadi केंद्र में उसका नाम दर्ज है और उसके माता-पिता जो हैं वो किसी दूसरे स्कूल में उस बच्चे का एडमिशन करा चुके हैं या उसको दूसरे किसी प्राइवेट या सरकारी स्कूल में भेज रहे हैं, तो उस कंडीशन में हम उस बच्चे को अपने anganbadi केंद्र में रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी देने वाले हैं। वीडियो आप सभी anganbadi बहनों को यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, अगर किसी बच्चे या किसी लाभार्थी का नाम हमें poshan tracker ऐप से डिलीट करना है तो उसके लिए क्या करना है, मान लीजिए कि यहाँ पे जो छः माह से तीन साल वाले बच्चे हैं और उसका नाम यहाँ से यहाँ पे आ चुका है या आपने न्यू रजिस्ट्रेशन करके यहाँ पे उस बच्चे का नाम ऐड कर दिया है, तो उसके बाद यहाँ पे जो छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी है यहाँ से नाम वो नहीं हट पाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सीधे यहाँ पे उस बच्चे का नाम सेलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं तीन साल इस बच्चे का जो उम्र है वो पूरा हो चुका है और हमने तीन से लेकर छः साल वाले कैटेगरी में उसका नाम ऐड कर दिया है या फिर वो ऑटोमेटिक वहाँ पे चला गया है। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि यहाँ पे थ्री डॉट का जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट beneficiary वाले पे क्लिक करके आपको इस बच्चे का नाम यहाँ से हटा देना है। उसके लिए आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये जो बच्चे का नाम है वो आसानी से आप यहाँ पे डिलीट कर पाएंगे। देख सकते हैं डिलीट यहाँ पे हो चुका है। और यहाँ पे पहले क्या होता था कि डिलीट होने के बाद यहाँ पे फिर से उस बच्चे का नाम वापस आ जाता था। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि इस प्रकार की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। एक बार आपको डिलीट कर देने के बाद फिर से वो बच्चे का नाम यहाँ पे अब नहीं आ पा रहा है। तो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम थी अब यहाँ पे ठीक हो चुकी है। जैसे कि चलिए एक और बच्चे का जो नाम है यहाँ से हम हटा के आपको दिखा देते हैं। जैसे कि इस बच्चे का जो नाम है यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद फिर से हम यहाँ पे डिलीट beneficiary वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हाँ वाले पे सिलेक्ट कर देंगे। हाँ जैसे ही करेंगे तो इस बच्चे का भी नाम यहाँ से हट जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे beneficiary का जो नाम है वो यहाँ पे हट चुका है।
तो इस प्रकार से आप लोग किसी भी बच्चे का जो नाम है वो आसानी से हटा सकते हैं। जैसे कि जो भी बच्चे का नाम हटाना है उससे पहले आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। मान लीजिए कि इस कैटेगरी में वो बच्चा आ चुका है या फिर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, उस कंडीशन में यहाँ से जो बच्चे का नाम है वो नहीं हट पाता है तो आप लोग आसानी से डिलीट कर सकते हैं। उसी प्रकार से जो भी बच्चे यहाँ से यहाँ आ चुके हैं और यहाँ पे उस बच्चे का नाम नहीं हटा है तो फिर उसको क्लिक करके यहाँ से आप उसको हटा सकते हैं। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। जैसे कि हमने इस बच्चे का जो नाम है वो छः माह से तीन साल वाले कैटेगरी में ऐड कर लिया है तो अब हम इसको आसानी से यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो सीधे हम यहाँ पे डिलीट वाले पे क्लिक करके यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। देखिए जो भी बच्चे का नाम डिलीट हो रहा है वो वापस नहीं आ पा रहा है। हम पिछले एक दो दिनों से यहाँ पे ट्राई भी कर चुके हैं कि जिस बच्चे का नाम डिलीट हो रहा है वो वापस नहीं आ रहा है। इस प्रकार से आप लोग डिलीट कर सकते हैं। और जैसे कि मान लीजिए कि आपके anganbadi केंद्र में जो बच्चे का नाम ऐड है और वो बच्चा किसी दूसरे स्कूल में जा रहा है तो आपको क्या करना है, सीधे सीधे उस बच्चे का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करना है और आसानी से डिलीट कर देना है। क्योंकि मान लीजिए कि वो बच्चा आपके anganbadi केंद्र में आएगा ही नहीं, पढ़ेगा ही नहीं, तो उस बच्चे का नाम यहाँ पे नहीं रखना है, आपको डिलीट कर देना है। और डिलीट करके फिर किसी नए बच्चे का नाम यहाँ पे ऐड कर देना है। जो बच्चा यहाँ पे पढ़ने आ रहा है उसका नाम यहाँ पे आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो इस वीडियो को अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अगर poshan tracker ऐप से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।